देखो यहाँ पे सैंपल पेपर में क्वेश्चन है, ये इमेज दी हुई है, ठीक है। ये किसका ब्रेकडाउन है? ग्लूकोज का यीस्ट में। यीस्ट जो होता है हमारा ऑर्गेनिज्म, उसके अंदर बताया गया है कैसे होता है ग्लूकोज पायरुवेट प्लस एनर्जी, फिर ethanol plus C O two plus energy. तो ये पूछ रहे हैं कि ये इनमें से कौन सा इसके लिए सही है, ठीक है, क्या किस तरह का प्रोडक्ट इसमें ऑब्टेन हो रहा है। तो हमेशा याद रखना कि यीस्ट में ऑक्सीजन का यूज़ नहीं होता, यीस्ट जो होती है वो ऑक्सीजन की एब्सेंस में ही अपना खाना बनाती है। तो आंसर है इसका एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। और जो भी चीज़ एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होती है उसको बोलते हैं एनारोबिक, और एरोबिक होती है जो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होती है, ठीक है। एनारोबिक हो गया इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन अगर कोई एनिमल फूड बना रहा है तो, ठीक है। देखो ये आपका एक क्वेश्चन है, इसमें आपको एक फिगर दिया हुआ है, ठीक है। फिगर में दिखा रखा है कि देखो यहाँ पे इंजरी हो गई है, यहाँ पे चोट लग गई है, ये जो आपको गैप दिख रहा है। तो जैसे ही हमें चोट लगती है क्या होता है, जो ये प्लेटलेट्स होती हैं, प्लेटलेट्स यहाँ पे इकट्ठी हो जाती हैं और यहाँ पे ना ये ऐसे क्लॉटिंग फॉर्म कर लेती हैं ब्लड की। आपने देखा होगा कई बार आपको चोट लग जाती है तो उसके ऊपर एक आ, मतलब ब्लड ब्लड जो है इकट्ठा हो जाता है, सूख जाता है, फिर एक कवर सा हो जाता है, है ना, ब्राउन ब्राउन सा, जिसको हम स्क्रैच भी कर लेते हैं बाद में। तो ये किस लिए होता है, ये होता है प्लेटलेट्स फॉर्म क्लॉट, ठीक है। क्लॉट होता है छोटे छोटे ब्लड के थक्के टाइप, ठीक है। तो platelets form clot by plugging the site of injury. Plugging means वहाँ पे इकट्ठी हो जाती है इंजरी की साइट पर, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन है कि silver chloride placed under the sunlight, sunlight के नीचे अगर सिल्वर क्लोराइड को आप लोगे, ठीक है, तो क्या होता है कि वो डिकम्पोज हो जाता है। डिकम्पोज होके वो सिल्वर मेटल और क्लोरीन गैस, इन दोनों चीज़ों में को फॉर्म कर लेता है, ठीक है। सिल्वर मेटल और क्लोरीन गैस निकलती है इसमें से अगर हम इसको सनलाइट के नीचे रखें, किसे, सिल्वर क्लोराइड को। तो ये किस में यूज़ होता है, फिर जो ये प्रोडक्ट आता है लास्ट में silver metal and chlorine gas, ये एक्चुअली इसका फॉर्मूला ये होता है। देखो ये हो गया सिल्वर क्लोराइड, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पे ये डिकम्पोजिशन हो गया इक्वेशन में, और हमें क्वेश्चन पूछा है the colour of silver chloride after some time is grey in colour, ठीक है। याद रखना बाद में ये ग्रे कलर की हो जाती है। और ये किस चीज़ में यूज़ होता है, this is use in black and white photographies, ठीक है। नेक्स्ट है आपका A substance X is used in white washing and is obtained by heating limestone. मैंने आपको बताया था पहले भी कि वाइट वॉशिंग के लिए जो ये पाउडर यूज़ होता है उसको कैसे होता है, वो उसमें दो दो इक्वेशंस होती हैं, है ना। तो एक में क्या होता है, जब लाइमस्टोन का हम हीट करते हैं, ठीक है, तो हमें आ, <clears throat> क्या मिलता है हीट करने से, कैल्शियम ऑक्साइड। और कैल्शियम ऑक्साइड का केमिकल फार्मूला होता है C A O, which is called as quick lime.
ओके, नेक्स्ट एमसीक्यूज देखेंगे। Question number four, which one of the following is true if a substance has a pH value of four. देखो पीएच वैल्यू में मैं आप ये याद रखना कि अगर पीएच वैल्यू सेवन से कम है तो वो एसिड होगा, अगर पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा है तो वो बेस होगा। तो आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, फोर। फोर का मतलब है वो हमारा एसिड है। एसिड क्यों है? क्योंकि वो सेवन से कम है, ठीक है। अगर एग्जैक्ट सेवन होता तो आप बोलते कि वो न्यूट्रल है, ना वो एसिड है ना वो बेस है। समझ आ गई बात? क्योंकि ये it is less than four तो ये हमारा सब्सटेंस एसिड है। कंफ्यूज मत होना, अगर ग्रेटर होगा सेवन से तो बेस बोलना और अगर न्यूट्रल होगा तो वो हमारा सेवन होगा, ठीक है, ऑल राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सोडियम कार्बोनेट पूछ रहे हैं कि किस तरह का सॉल्ट है, स्ट्रॉन्ग है, बेस है उसका या वीक एसिड है। तो आंसर यही है आपका बी पार्ट, सोडियम कार्बोनेट जो हमारा होता है एन ए सी ओ, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बेस होता है और वीक एसिड होता है। ओके, सोडियम आपको पता है सॉल्ट होता है एन ए। ये देखो एक डायग्राम आपको दिया हुआ है, ये हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है, ठीक है, यूरिन पास होने का। मैंने ये आपको यहाँ से देखो किडनी जो होती है वो क्लीन करती हैं, फिल्टर करती हैं, फिर यहाँ से ट्यूब्स में जाता है, ट्यूब से यहाँ जाता है और फिर ये ब्लैडर में आ जाता है, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं इंडिकेट करके कि जो ये एक्स है ये क्या चीज़ है, ये आपका ब्लैडर है, ठीक है। ब्लैडर में यूरिन कब आता है, जब वो पास होने वाला होता है। तो आप इसमें आंसर आ जाएगा आपका it stores the urine till urination, जब तक यूरिन पास नहीं होता ये ब्लैडर जो होता है उसको स्टोर करके रखता है, ठीक है। अब देखो ये कितना अच्छा क्वेश्चन है, आपने फोटोसिंथेसिस पढ़ा हुआ है ना, तो ये देखो ये क्वेश्चन बिल्कुल फोटोसिंथेसिस की है। इन्होंने बोला नहीं है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या लिखा है, which of the equation show correct conversion of carbon dioxide and water, ठीक, इनटू कार्बोहाइड्रेट्स इन प्लांट। तो आपको पता है कार्बोहाइड्रेट एक एनर्जी का फॉर्म है प्लांट के अंदर, तो वो कै, कैसे होता है, फोटोसिंथेसिस से। तो फोटोसिंथेसिस की ये वाली जो इक्वेशन है बेटा याद रखनी है, इसको भूलना नहीं है, ओके।